Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल और अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज मैं nifty 50 और Bank Nifty का 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए आपको कॉल पे काम करना है, पुट पे काम करना है, फ्यूचर सेल पे काम करना है, फ्यूचर बाय कर बाय पे काम करना है, एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। और Bank Nifty और Bank Nifty में दोनों में अगर हम लोग एंट्री ले रहे हैं तो इमीडिएट टारगेट होनी चाहिए। अगर इमीडिएट टारगेट नहीं है आराम से फंस सकते हैं हम लोग और लॉस बुक करना ही पड़ेगा। तो हम लोग ट्रेंड पे काम करेंगे, स्विंग पे काम करेंगे, मोमेंटम पे बात करेंगे, जो हम लोग 3 से 4 दिन की ही होल्डिंग लगाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं। और एक्सपायरी आपको 28 अक्टूबर को है, यानी कल और परसों चांस है हमारे पास nifty और Bank Nifty में पुट खेलने का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये nifty 50 का 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, और 15 मिनट्स के हिसाब से इसके अंदर प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल्स जो बन रही है यही बन रही है। अगर हमारा nifty 50 आगे बढ़ना चाहता है, ऊपर लेवल्स पे जाना चाहता है, तो ये लेवल ब्रेक करना होगा। अगर ये लेवल ब्रेक करके भी इसके अंदर ट्रेंड रिवर्सल बना तो टोटली आपको जो रिवर्सल होगा इंडेक्स वो टोटली आपको देखने को मिलेगा 18,100 के लेवल पे टोटली देखने को मिलेगा। और हमारा थर्सडे 28 अक्टूबर को एक्सपायरी है। एक्सपायरी के हिसाब से भी अगर आप देखेंगे कल के दिन लाइव मार्केट में स्टॉक हैस्टिक आरएसआई में ओवर बाइंग के बाद ओवर बाइंग हो रही है। स्टॉक हैस्टिक आरएसआई वो आरएसआई है जिधर आपको ऊपर भी ओवर बाइंग होता है, नीचे भी ओवर बाइंग होता है, चाहे वो नीचे ओवर बाइंग हो चाहे वो ऊपर ओवर बाइंग हो। हो सका तो हमारा एमएसीडी न्यूट्रल पे होना चाहिए वरना माइनस पे होना चाहिए। अगर ये प्लस लेवल पे हो रहा है ओवर बाइंग तो ये ओवर बाइंग का बायर कैच हो रहा है, यानी लॉस करने के चांसेस है। तो उसके हिसाब से आज के लाइव मार्केट में भी अगर आप देखेंगे 26 अक्टूबर टोटली न्यूट्रल लेवल पे ही ओवर बाइंग चला, जिस वजह से मार्केट में आपको प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल्स के पास रेसिस्टेंस देख के रैली देखने को मिला। और ये कल के लाइव मार्केट में ये लेवल ब्रेक कर रहा है तो ऊपर जाता हुआ दिखेगा, जिधर टोटली ओवरबॉट है। अब इस ओवरबॉट में आपको चाहे वो फर्स्ट हाफ हो चाहे वो सेकंड हाफ हो, सेलिंग प्रेशर फिर से nifty 50 में दिखने वाला है। तो मैं कंप्लीटली सजेस्ट करूंगा ये लेवल ब्रेक करके अगर ऊपर जाता हुआ दिखा 18,400 का आप पुट उठा सकते हो दोस्तों, for the points of 30 rupees या for the points of 20 rupees, इससे ज्यादा इसमें पकड़ना नहीं है। और कल का लाइव मार्केट सेलिंग है आपका, चाहे वो फर्स्ट हाफ में थोड़ा बहुत ऊपर भी जाए, सेकंड हाफ में टोटली आपको nifty 50 में सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा। कंप्लीटली सजेशन है आपका 18400 का पुट पकड़ सकते हो या 18350 का भी पुट पकड़ सकते हो। कौन सा भी पुट पकड़ो, मैक्सिमम 30 टू 20 पॉइंट देखने को मिलेगा। सेलिंग प्रेशर बाइंग के बाद कंटिन्यू रहेगा, जिसमें आपको कल और परसों में प्रॉफिट होने वाला है।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Bank Nifty का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है दोस्तों, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और अगर आप देखेंगे Bank Nifty में, जैसे मैं Nifty50 में ट्रेंड समझाया हूँ उसी तरीके से मैं Bank Nifty का भी ट्रेंड समझा रहा हूँ। देखिए ये होता है ब्रेकडाउन लेवल, ये होता है ब्रेकआउट लेवल। जब तक इन लोगों में स्विंग करा समझ जाना चाहिए कि इसके अंदर ही रहेगा। जब तक नीचे का लेवल ब्रेक नहीं करेगा नीचे नहीं जाएगा, ऊपर का लेवल ब्रेक नहीं करेगा ऊपर नहीं जाएगा। और ये ऊपर का लेवल ब्रेक करा मिड रेंज होकर, ऊपर जाकर नहीं, और हमारा Nifty50 ऊपर है, इसका मतलब सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा। उसके हिसाब से Bank Nifty में ये ट्रेंड खत्म हो गया। इसके बाद आज के लाइव मार्केट में ओवर बाइंग देखने को मिली न्यूट्रल और माइनस लेवल पे। उसके हिसाब से इधर भी ओवर बाइंग है, जो हमारा कंसोलिडेशन में जो कंसोलिडेट करते हुए रैली दे रहा है, इसका मतलब ये है ये लेवल ऊपर की ब्रेक करने वाला है। तो मैं कंप्लीटली सजेशन दूंगा फोर थाउजेंड वन हंड्रेड और सॉरी फोर्टी वन थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड का भी कॉल उठा सकते हो और आप 41,300 का भी कॉल उठा सकते हो। अगर आप पर्सनली 41,200 का भी कॉल उठाना चाहते हो तो उठा लो। इसके अंदर टोटली आपको ट्रेंड Bank Nifty ऊपर जाते हुए सभी कॉल्स के अंदर मुनाफा होने वाला है। पर मैं कंप्लीटली सजेस्ट करूंगा 41,500 का थोड़ा रिस्की होगा, तो 41,300, 41,200 इन लोगों का आप कॉल उठा लो, जिसका ओवर बाइंग आपको देखने को मिल रहा है। इधर बैंक हमारा Nifty50 के साथ Bank Nifty भी ऊपर जाने वाला है। अगर आपको पुट उठाना है तो सेकेंड हाफ में अगर आप पुट उठाना चाहते हो तो आप पुट उठा सकते हो दोस्तों 41,700 का, और 41,600 का भी उठा सकते हो, और आप उठा सकते हो 41,500 का। पर ये दो दिन के लिए ही है तो ज़्यादा रिस्क है, तो मैं कंप्लीटली सजेस्ट करूंगा 41,500 का पुट उठाओ कॉल में प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद।